हाँ बिल्कुल, ये जो चीज तुम सुन रहे थे इस चीज का नाम है आवाज यानी sound. वो हर एक चीज जो हमारे कानों में सेंसेशन पैदा करे उस चीज को हम sound कहते हैं मेरे दोस्त। And this is what we gonna study in this chapter number 12 of class 9th science, sound यानी आवाज। ये आवाज है क्या? हम यार अपने डे टू डे लाइफ में बहुत सारी आवाजें सुनते हैं। तुम मेरी आवाज सुन रहे हो, हम पेड़ पक्षियों की आवाज सुनते हैं, इसके अलावा बेल बजते हैं भाई, मशीन चलती है उसमें से आवाज आता है, गाड़ियां चलती हैं वो हॉर्न बजाती हैं वो आवाज पैदा करती हैं, टेलीविजन, रेडियो, हर एक चीज से आवाज आती है। तो ये sound क्या है? तो एक बहुत आसान भाषा में तुम्हें बताऊं ना, तो sound is a form of energy. एक एनर्जी का फॉर्म है that causes sensation in our ears. और एनर्जी सिर्फ sound ही नहीं है, बहुत तरीके की एनर्जी होती है। मैकेनिकल एनर्जी हो सकती है, हीट एनर्जी हो सकती है, लाइट एनर्जी हो सकती है। इन सभी चीजों के बारे में हम पढ़ेंगे, बट अभी इस चैप्टर में हम ये पढ़ रहे होंगे मेरे दोस्त कि आवाज कैसे पैदा होती है। और आपको पता है कि कोई भी एनर्जी ना हम क्रिएट कर सकते हैं ना हम डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने ताली बजाई, आवाज निकली, ये एक sound एनर्जी है। तो क्या इसे हमने क्रिएट करा है? बिल्कुल भी नहीं मेरे दोस्त, ये मेरे फिजिकल एनर्जी का नतीजा है जो कन्वर्ट होके sound एनर्जी में बदल गया। फिजिकल एनर्जी यानी हमने ताकत लगाई, ताकत लगाई तो ये sound हमारा प्रोड्यूस हुआ जो कि फिजिकल एनर्जी कन्वर्ट हो गया है sound एनर्जी में। आप समझ पा रहे हो मैं क्या कह रहा हूं? तो इस चैप्टर में हम यही पढ़ रहे होंगे कि sound प्रोड्यूस कैसे होता है और इसके अलावा इस sound को हम पास कैसे करते हैं, यानी सुनते कैसे हैं। कोई मीडियम होना नहीं चाहिए ना। अब ये मेरी आवाज को कोई मीडियम है ना जो ट्रांसफर कर रहा है। तो मेरे दोस्त इस चैप्टर में हम यही सारी चीजें पढ़ रहे होंगे। And before moving to our chapter, help us to reach 1 million. दोस्त यार हमें क्या चाहिए, इतने सारे एफर्ट का सिर्फ एक, एक चीज चाहिए, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, बेल आइकन को दबा दो, खुश हो जाते हैं हम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फटाफट इस चैप्टर को, class 9 science का चैप्टर नंबर 12 sound. हाय, तो इस चैप्टर का पहला टॉपिक और इस टॉपिक में हम सीख रहे होंगे कि भाई प्रोडक्शन ऑफ sound कैसे होता है, यानी किसी भी चीज से आवाज कैसे निकलती है। वो कोई भी चीज हो सकता है, किसी स्पीकर से आवाज कैसे निकलती है, किसी भी चीज से अगर आवाज निकलती है तो ये आवाज प्रोड्यूस कैसे होती है। बस इसी चीज को हम देख रहे होंगे इस मजेदार से एक्टिविटी, एक्टिविटी नंबर 12.2 में। 12.1 भी सेम चीज हमें दिखाता है कि भाई sound कैसे प्रोड्यूस होता है, इसलिए हम उस एक्टिविटी को ना करके सेकेंड एक्टिविटीज चैप्टर की कर रहे होंगे। और इस एक्टिविटी को करने के पीछे जो हमारा उद्देश्य है भाई ये बस इतना है कि भाई आवाज कैसे निकलती है हमें ये देखना है। और इस एक्टिविटी को करने के लिए हमें अलग-अलग चीजें चाहिए। सबसे पहले तो ग्लास ऑफ वाटर चाहिए, यानी एक पानी का ग्लास जो कि पूरा भरा हुआ हो। इसके अलावा हमें चाहिए ट्यूनिंग फॉर्क, और ज्यादातर लोगों को पता नहीं होगा कि ये ट्यूनिंग फॉर्क क्या है, तो ये बहुत ही काम की चीज है। ये आपके क्लास 9, 10th, 11, 12th में जब कभी भी sound चैप्टर में आप एक्टिविटीज कर रहे होगे ना, तो ट्यूनिंग फॉर्क का इस्तेमाल वहां पर जरूर होगा। और इसका काम होता है वाइब्रेट होना। ये वाइब्रेट होता है तो हमें पता चलता है कि आवाज निकलती है। क्या काम है इसका मैं आगे बताऊंगा, लेकिन इसके पहले मैं आपको बता दूं, दो डंडियां दिख रही है ना, इन दोनों डंडियों को हम प्रॉन्ग्स कहते हैं, ठीक है। अच्छा, एक और चीज चाहिए, रबर पैड। इस एक्टिविटी को करने के लिए यही तीन चीज चाहिए होगी। चलो स्टार्ट करते हैं एक्टिविटी को। सबसे पहले fill water in a beaker और glass up to the brim. आपको क्या करना है, आपको किसी भी ग्लास में पानी भर लेना है, पूरा यहां तक भर लेना है, पूरा उसके एंड तक पूरा पानी भर लेना है। अच्छा, भरने के बाद क्या करना है भाई, पानी भरने के बाद हमें लेना है ट्यूनिंग फॉर्क। हमने बताया था अभी आपको, ट्यूनिंग फॉर्क ले लो। और इस ट्यूनिंग फॉर्क को करना क्या है, इसको रबर पैड पर ऐसे ठोकना है, स्ट्राइक करना है। आपने देखा कैसे स्ट्राइक किया मैंने, ऐसे ठोकना है। जैसे ही आप ठोकोगे ना, ये वाइब्रेट करना शुरू कर देगा। ये जो ट्यूनिंग फॉर्क है ये अपने आप क्या करेगा, वाइब्रेट करना शुरू कर देगा। आप देख रहे हो, ये देखो वाइब्रेट करना शुरू कर देगा। अब जब ये एक बार ये ट्यूनिंग फॉर्क वाइब्रेट करने लगे तो अब आपको क्या करना है, gently touch the water surface with one of the prongs of the vibrating tuning fork. आपको क्या करना है, जो आपने ग्लास ऑफ वाटर भरा हुआ है यहां तक, बस इस ग्लास ऑफ वाटर में ये वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क का एक प्रॉन्ग, हमें पता है हम इसको क्या कहते हैं, प्रॉन्ग्स कहते हैं, एक प्रॉन्ग को इस पानी के ऊपर टच कराओ। आप क्या देखोगे, आप देखोगे कि भाई जैसे ही ये ट्यूनिंग फॉर्क वाइब्रेट करेगा ना, इस पानी के ऊपर से कुछ बूंदें बाहर फेंकने लगेंगी और आवाज आएगी। कैसी आवाज आएगी, स्प्लैश की आवाज आएगी, जैसे पानी छलकता है ना, बिल्कुल वैसी आवाज आएगी। तो इस एक्टिविटी में हमने ऑब्जर्व क्या किया, इस एक्टिविटी में हमने ऑब्जर्व किया कि भाई when one prong of the vibrating tuning fork touches the water, splash sound is produce. तो ये आवाज कैसे आई, ये जो स्प्लैश आवाज आई, इस ट्यूनिंग फॉर्क को जब हम पानी में टच कराया तो ये पानी के छिट्टे की आवाज आई। ये आवाज क्यों आई, सिर्फ इसलिए क्योंकि ये जो ट्यूनिंग फॉर्क है ये आगे पीछे वाइब्रेट कर रहा है। वाइब्रेट नहीं कर रहा होता तो ना ये बूंदे बाहर आती ना तो आवाज आती, है कि नहीं। अच्छा, मान लो कि यही ग्लास ऑफ वाटर है और इस वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क को, ये ट्यूनिंग फॉर्क है वाइब्रेट कर रहा है, इसको तुम पूरा ग्लास ऑफ वाटर में डाल दो तो होगा क्या, भाई सिर्फ इतना होगा कि ये जो ट्यूनिंग फॉर्क है ये वाइब्रेट करना बंद कर देगा, और वाइब्रेट करना बंद कर देगा तो इसके अंदर कोई भी आवाज नहीं आएगी। तो भाई इस भी एक्टिविटी में हमने एक और चीज ऑब्जर्व किया कि when vibrating tuning fork is dipped in water it quit vibrating after few seconds, hence no sound produce. इस वाले में हमने क्या किया, इस वाले में हमने वाइब्रेटिंग ट्यूनिंग फॉर्क को ऐसे ही वाइब्रेट करते हुए हमने पानी के ग्लास में डाला। जैसे ही पानी के ग्लास में डाला तो ये इसका वाइब्रेशन बंद हो गया, और जब वाइब्रेशन बंद हो गया तो मेरे दोस्त नो sound इज प्रोड्यूस। तो इस पूरे एक्टिविटी को करने का हमें दो चीज पता चला कि भाई sound प्रोड्यूस कब होगी। Sound is produced, sound is produced when, when body vibrates. जब कोई भी चीज वाइब्रेट करती है तभी आवाज आती है, अदरवाइज अगर कोई चीज वाइब्रेट नहीं कर रही है, नो वाइब्रेशन, नो वाइब्रेशन का मतलब no sound is produced. I think आपको इस एक्टिविटी का उद्देश्य पता चल गया होगा और आपने देख भी लिया होगा कि भाई प्रोडक्शन ऑफ sound किस चीज से होता है। तो ये जो एक्टिविटी अभी मैंने आपको करके दिखाया, इस एक्टिविटी में हमने एक चीज सीख लिया है कि भाई बिना वाइब्रेशन के आवाज नहीं निकल सकती कहीं, यानी किसी चीज से आवाज निकल रही है यानी वो चीज वाइब्रेट कर रही है। तो from the above activities what do you conclude? ये एक्टिविटी को करने के बाद आपने क्या सीखा? Can you produce sound without vibrating object? क्या बिना किसी ऑब्जेक्ट को वाइब्रेट कराए तुम उस ऑब्जेक्ट से आवाज निकलवा सकते हो? नहीं निकल सकती है। यानी एकदम आसान भाषा में इतना समझ लो, जहां वाइब्रेशन नहीं वहां आवाज नहीं, जहां वाइब्रेशन वहां पर आवाज। In the above activities we have produced sound by striking the tuning fork. We can also produce sound by plucking, scratching, rubbing, blowing and shaking different object. जो हमने अभी एक्टिविटी करी थी, इस एक्टिविटी को हमने क्या किया कि ट्यूनिंग फॉर्क को पहले हमने रबड़ के पैड पर स्ट्राइक कराया, और जब ये ट्यूनिंग फॉर्क वाइब्रेट करने लगा तब जाकर हमने वाटर पर टच कराया और तब जाकर sound प्रोड्यूस हुआ। यानी इस ट्यूनिंग फॉर्क को वाइब्रेट कराना पड़ा तब जाकर आवाज निकली। ऐसे ही जब हम किसी चीज को तोड़ते हैं, तो जब हम किसी चीज को तोड़ते हैं तो हम उस चीज को पहले वाइब्रेट कराते हैं। आप क्या करो ना, आप रबड़ को पकड़ो और रबड़ को खींचो। जैसे ही आप रबड़ को खींचोगे ना, आप देखोगे कि रबड़ धीरे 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 वाइब्रेट कर रहा है, और जब अचानक छोड़ दोगे तो उसमें से आवाज निकलेगी। तो भाई किसी चीज को आप तोड़ो, किसी चीज को खुरच रहे हो, आप स्क्रैच कर रहे हो, या किसी चीज को, एक चीज को किसी दूसरी चीज में रगड़ रहे हो, या सीटी बजा रहे हो, या किसी चीज को हिला रहे हो, इन सभी चीजों में क्या हो रहा है कि आप किसी एक चीज से किसी दूसरी चीज को वाइब्रेट करने की कोशिश कर रहे हो। यार आप खुद करके देख लो, आप किसी चीज को तोड़ो या खुरचो या एक चीज को किसी दूसरे चीज पर रगड़ो, सीटी बजाओ या किसी चीज को हिलाओ, इन सभी चीजों में हम क्या कर रहे होते हैं, हम एक ऑब्जेक्ट को वाइब्रेट कराते हैं और तभी जाकर आवाज निकलती है। तो पहले वाइब्रेशन समझो कि वाइब्रेशन क्या है। Vibration means a kind of rapid to and fro motion of an object. अगर कोई भी ऑब्जेक्ट पहले आगे जाए फिर पीछे जाए, फिर आगे जाए फिर पीछे जाए, फिर आगे जाए फिर पीछे जाए, और यही चीज तेजी से हो रही है, तो बस इसी चीज को हम क्या कहते हैं, वाइब्रेशन का नाम देते हैं। अगर कोई भी ऑब्जेक्ट पहले आगे जाए फिर पीछे जाए फिर आगे जाए फिर पीछे जाए, बस उसको हम क्या कहेंगे, वाइब्रेशन कहेंगे मेरे दोस्त। The sound of human voice is produced due to vibration in the vocal cord. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये वोकल कॉर्ड क्या होता है। चलो मैं आपको फील करा देता हूं यार, अभी तुम बोल रहे हो ना, आप अपने गले को पकड़ो, आपको दिख रहा होगा कि आपका गला वाइब्रेट कर रहा है, थोड़ा सा झंझनाहट फील हो रही होगी आपको। वो क्या है? वो वोकल कॉर्ड है मेरे दोस्त। आपके पेट के अंदर से जब आप बोलने की कोशिश करते हो ना, तो बहुत सारा एयर आपके गले तक पहुंचता है, और गले में ना ऐसे दो पंखुड़ियां होती हैं जिसको हम वोकल कॉर्ड कहते हैं। जब मैं आपको क्लास एट्थ में sound चैप्टर पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बताया था कि वोकल कॉर्ड कैसे काम करता है। तो भाई पेट के अंदर से जैसे ही हवा आती है ना, वो इस वोकल कॉर्ड को वाइब्रेट करती है, और जब वाइब्रेट करेगी तभी हम इंसानों के मुंह में से क्या आती है, आवाज आती है मेरे दोस्त। बिना इस वोकल कॉर्ड के वाइब्रेट किए हम इंसान बोल ही नहीं सकते हैं। ऐसे ही पक्षियां, जब पक्षियां अपने पंख को फड़फड़ाती हैं तो तुम्हें आवाज आती है ना, बिल्कुल आवाज आती होगी मेरे दोस्त। तो होता क्या है कि भाई जब पक्षियां अपने पंखों को फड़फड़ाती है ना, तो वो हवा के साथ टकराता है उनका पंख, और जब हवा के साथ टकराता है, ये जो पंख होते हैं, इनके जो विंग्स होते हैं, वो वाइब्रेट करना शुरू कर देते हैं, और जब वाइब्रेट करेंगे तो पंखों के फड़फड़ाहट की आवाज आती है। ऐसे ही जो मधुमक्खियां होती हैं, आपने देखा होगा कि मधुमक्खियां बुनबुनाती रहती हैं हमेशा। जब भी मधुमक्खी कहीं उड़ती है तो उनके पंखों से भी आवाज आती है। और ये आवाज क्यों आती है? क्योंकि जो मधुमक्खी के जो छोटे-छोटे पंख होते हैं ना, ये हमारे हवा से टकराते हैं और ये हवा इन पंखों को वाइब्रेट करता है, और जब वाइब्रेट करेगा तो भाई इन मधुमक्खियों के छोटे-छोटे पंखों से भी आवाज आती है। आपने सुनी होगी बजिंग sound, एकदम आप अभी सुन लो आप, बिल्कुल ऐसा ही होता है बजिंग sound, ठीक है। अच्छा एक और एग्जांपल ले लो, एक स्ट्रेस्ड रबर बैंड ले लो, आप कोई भी रबड़ ले लो और उस रबड़ को क्या करना है, आपको प्लक करना है, मतलब कोई भी रबड़ ले लो और उसको खींच लो, पूरा तान लो रबड़ को, ठीक है। और इस रबड़ को स्ट्रेच करने के बाद बीच में से उंगली से पकड़ के एक बार खींचो। जैसे ही आप प्लक करोगे ना, ये जो रबड़ है ना ये वाइब्रेट करना शुरू कर देगा, तेजी से ऐसे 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 आगे पीछे करने लगेगा और तभी जाकर आवाज निकलेगी। अगर आपने ये एक्टिविटी कभी की नहीं है, ये रबड़ वाली अगर आपने नहीं किया ना, तो क्या करो, सिंपल सा रबड़ लो, खींच लो उसको, यानी स्ट्रेच कर लो और बीच में से एक बार उंगली से पकड़ के खींच के इसे छोड़ दो। जैसे ही आप छोड़ोगे आप देखोगे रबड़ ऐसे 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 कर रहा है और आवाज आ रही होगी कुछ ना कुछ। तो मेरे दोस्त, अभी तक हमने इस चैप्टर के पहले टॉपिक में यह सीखा कि प्रोडक्शन ऑफ sound कैसे होता है, यानी किसी भी चीज से आवाज तभी निकलती है जब वो चीज वाइब्रेट कर रही हो। समझ में आ गया ना? बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब हम आते हैं अपने दूसरे टॉपिक पर, प्रोपागेशन ऑफ sound कैसे होता है, यानी आवाज फैलती कैसे है। कोई बहुत दूर से हमारा नाम पुकार रहा है, हमारा नाम बुला रहा है और हमें यहां पर अपने कानों में आवाज आ रही है, तो ये आवाज कैसे आ रही है? क्या आवाज के पास, sound के पास हाथ पैर होता है क्या, चलकर हमारे कानों तक पहुंच जाए? बिल्कुल भी नहीं मेरे दोस्त, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। तो आवाज कैसे आती है? Sound is produced by vibrating object. ये आप हमेशा समझ लेना, जान लेना, पढ़ लेना कि भाई किसी से भी अगर आवाज निकल रही है तो वो ऑब्जेक्ट वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट है। यानी आप बोल रहे हो ना तो आपका गला वाइब्रेट कर रहा है, तब जाकर आपके गले में से आवाज निकलती है। चलो, तो एक बार जब आवाज निकल गई कहीं से, किसी चीज से आवाज निकलती है, तो वो आवाज क्या होता है? The matter और substance through which sound is transmitted is called a medium. भाई मान लो यहां से आवाज निकली है और ये आवाज हमारे कानों तक पहुंच रही है, तो ये आवाज कहीं ना कहीं से तो होकर आई है ना। ये बीच में ये जो जगह दिख रही है आपको, इसी जगह से होकर हमारे कानों तक पहुंची है ये आवाज। बस इसी चीज को हम क्या कहते हैं? मीडियम कहते हैं या माध्यम कहते हैं। तो भाई आवाज को कैरी करने का मीडियम कोई भी हो सकता है, सॉलिड हो सकता है, लिक्विड हो सकता है या गैसेस भी हो सकता है। जैसे आमतौर पर गैसेस में ही हम अपने sound को छोड़ते हैं। तो अपन, तुम बोलते हो तो हवा में बोलते हो ना यार, अभी मैं बोल रहा हूं तो मेरा रूम है, रूम में हवा है और हवे में ही मैंने बोल दिया, और जो एयर के पार्टिकल्स है ना, ये हमारी sound को लिसनर के कानों तक पहुंचा देते हैं। Sound moves through a medium from the point of generation to the listener. यही बताया जा रहा है कि भाई जहां से आवाज निकलती है वहां से लेकर लिसनर के कानों तक आवाज पहुंचती है, इसके बीच में जो पहुंचाने वाला साधन होता है इसको हम मीडियम कहते हैं। ठीक है, when an object vibrates it sets the particles of the medium around it vibrating. चलो मान लो ये जो ट्यूनिंग फॉर्क है ये वाइब्रेट कर रहा है, तो जब ये वाइब्रेट करेगा ना तो ये अपने अगल बगल जितने भी एयर के पार्टिकल्स होंगे ना उनको क्या करेगा, उनको भी वाइब्रेट करेगा, उनको भी वाइब्रेट करेगा। ठीक है, उनको भी वाइब्रेट करेगा। The particles do not travel all the way From the vibrating object to the ear. एक बात यहां पर बहुत जरूरी है जानने लायक कि भाई मान लो ये ट्यूनिंग फॉर्क वाइब्रेट कर रहा है और इसमें से आवाज निकल रही है, तो जब आवाज निकलेगी तो सबसे पहले क्या करेगा ये जो ट्यूनिंग फॉर्क है, इसके कांटेक्ट में जितने भी एयर के पार्टिकल्स हैं जो इससे टच हैं, ये वाइब्रेट कर रहा है तो ये इन एयर के पार्टिकल्स को भी वाइब्रेट कराएगा, कराने पर मजबूर कर देगा। इन एयर के पार्टिकल्स को भी वाइब्रेट करना पड़ेगा इस ट्यूनिंग फॉर्क की तरह, ठीक है। लेकिन एक चीज है कि भाई ये जो पार्टिकल्स है ना, ये खुद चलकर कानों तक नहीं पहुंचते हैं, ये बस वाइब्रेट करते हैं अपनी जगह पर, ठीक है। A particle of the medium in contact with the vibrating object is first displaced from its equilibrium position. It then exerts a force on the adjacent particle. अब देखो होता क्या है कि ये जो ट्यूनिंग फॉर्क है ये जिन एयर के पार्टिकल के साथ कांटेक्ट में है, ट्यूनिंग फॉर्क कहीं रखा गया है तो भाई उसके अगल बगल हवा तो जरूर होगी। तो जब ये ट्यूनिंग फॉर्क वाइब्रेट करना स्टार्ट करता है, ये जब हिलना शुरू करता है ना, तो ये अपने कांटेक्ट में जितने भी एयर के पार्टिकल्स हैं इनको भी हिलाने लगता है। जब ये पार्टिकल्स सेक करने लगेंगे, हिलने लगेंगे, वाइब्रेट करने लगेंगे, तो ये अपने बगल वाले पार्टिकल्स को भी क्या करेंगे, वाइब्रेशन में ला देंगे, ठीक है। अब देखो आगे देखते हैं कि as a result of which the adjacent particle gets displaced from its position of rest. अब जब ये पार्टिकल वाइब्रेट करने लगे तो इनके कांटेक्ट में जो पार्टिकल्स है वो भी वाइब्रेट करने लगेंगे, इनके कांटेक्ट में जो पार्टिकल्स है वो भी वाइब्रेट करने लगेंगे, और इनके कांटेक्ट में जो पार्टिकल्स हैं वो भी वाइब्रेट करने लगेंगे। यानी, यानी ट्यूनिंग फॉर्क के कांटेक्ट में जो एयर के पार्टिकल्स होते हैं सबसे पहले ये वाइब्रेट करते हैं। जब ये वाइब्रेट करेंगे तो ये अपने बगल वाले, अपने एडजेसेंट वाले पार्टिकल्स को भी वाइब्रेट कराएंगे। जब ये वाइब्रेट होने लगेगा ना, तो ये जो पहला पार्टिकल है ये अपने ओरिजिनल पोजीशन पर वापस हो जाएगा। After displacing the adjacent particle, the first particle comes back to its original position. This process continues in the medium till the sound reaches your ear. और ये जो हिलाने का, ये जो वाइब्रेट करने का पूरा सीरीज हो जाता है, जैसे देखो सबसे पहले ये ट्यूनिंग फॉर्क के कांटेक्ट में जितने पार्टिकल्स है वो वाइब्रेट करेंगे, फिर इसके कांटेक्ट में जो पार्टिकल्स है वो वाइब्रेट करेंगे, इसके कांटेक्ट में जो पार्टिकल्स है वो वाइब्रेट करेंगे, इसके कांटेक्ट में जो पार्टिकल्स है वो वाइब्रेट करेंगे। तो भाई कानों से लेकर जहां से आवाज निकली है इसके बीच में सारे पार्टिकल वाइब्रेट करने लगते हैं, तब जाकर ये वाली आवाज हमारे कानों तक पहुंचती है। The disturbance created by a source of sound in the medium travels through the medium and not the particle of the medium. और मैंने आपको बताया कि भाई जो डिस्टर्बेंस ये ट्यूनिंग फॉर्क पैदा कर रहा है इन पार्टिकल्स में, ये ट्यूनिंग फॉर्क पहले वाइब्रेट किया जिसकी वजह से इसके कांटेक्ट में जितने पार्टिकल्स थे सब वाइब्रेट करने लगे। तो भाई ये पार्टिकल्स चलकर कानों तक नहीं पहुंचेंगे, ये दूसरे पार्टिकल्स को वाइब्रेट कराएंगे, दूसरा पार्टिकल्स इधर के पार्टिकल को वाइब्रेट कराएगा, इसका पार्टिकल इधर वाइब्रेट कराएगा और कानों तक ऐसे series of compressions and rarefactions में आवाज पहुंच जाती है। अब कंप्रेशन और रेयरफैक्शन क्या है, आप देख रहे हो जहां पर पार्टिकल बहुत ज्यादा क्लोज क्लोज है, बस इसको हम कहते हैं कंप्रेशन यानी दबाव। रेयरफैक्शन का मतलब जहां पर पार्टिकल दूर दूर है, इसको हम कहते हैं रेयरफैक्शन। तो जो आवाज का वेव होता है वो कुछ ऐसा ही होता है मेरे दोस्त, वो बिल्कुल ऐसे ही होगा, कुछ जगह कंप्रेशन होगा, कुछ जगह रेयरफैक्शन होगा, फिर कंप्रेशन होगा, कुछ रेयरफैक्शन होगा, तभी ये जो सीरीज पैदा हुई है कंप्रेशन और रेयरफैक्शन की, रेयरफैक्शन और कंप्रेशन की, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन की, इसी सीरीज को हम क्या कहते हैं, इसी सीरीज को हम sound वेव का नाम देते हैं, ठीक है। और एक बहुत जरूरी चीज जो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि कभी भी पार्टिकल्स मूव करके आवाज हमारी कानों तक नहीं पहुंचाते हैं, बल्कि ये जो पार्टिकल्स हैं ये अपने बगल वाले पार्टिकल को वाइब्रेट कराएंगे और ये बगल वाला पार्टिकल अपने बगल वाले को, ये वाला अपने बगल वाले पार्टिकल को वाइब्रेट कराएगा, तब आवाज जहां से निकलती है हमारे कानों तक पहुंचती है। अच्छा, मैं बार-बार वेव वर्ड का यूज कर रहा हूं। अब ये वेव वर्ड क्या है? देखो ये जो ये, ये कंप्रेशन और रेयरफैक्शन, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन, ये जो है ना बीच में, इसको वेव कहते हैं। ये भी हमारा क्या है, ये भी हमारा वेव है। तो ये वेव होता क्या है, वेव एक्चुअल में क्या है? Wave is a disturbance that moves through a medium when the particle of the medium set neighbouring particle into motion. देखो होता क्या है मेरे दोस्त कि जब भी, जब भी कोई एक पार्टिकल, देख रहे हो आप, मान लो ये वेव है, ठीक है, तो वेव क्या है? वेव वो डिस्टर्बेंस होता है जो एक पार्टिकल पैदा करता है और इसी एक पार्टिकल के डिस्टर्ब होने की वजह से सारे पार्टिकल डिस्टर्ब हो जाते हैं। देख रहे हो आप, एक पार्टिकल के डिस्टर्ब होने की वजह से सारे पार्टिकल डिस्टर्ब हो जाते हैं। यानी पहले ये अब ये वाला जो पार्टिकल है ये वाइब्रेट करेगा, फिर ये अपने बगल वाले पार्टिकल को वाइब्रेट कराएगा, फिर ये अपने बगल वाले पार्टिकल को वाइब्रेट कराएगा। ऐसे सारे जो पार्टिकल एक दूसरे के कांटेक्ट में होते हैं वो वाइब्रेट करने लगते हैं और इसी वाइब्रेशन को हम क्या कहते हैं, वेव कहते हैं। They in turn produce similar motion in others. मैंने आपको बताया अभी कि भाई जब एक पार्टिकल, अ, अ, डिस्टर्बेंस क्रिएट करता है, जब एक पार्टिकल वाइब्रेट करना शुरू करता है तो ये दूसरे पार्टिकल्स को भी वाइब्रेट कराने लग जाता है। लेकिन एक बात यहां पर यह जानने लायक है कि the particles of the medium do not move forward themselves but the disturbance is carried forward. This is what happens during propagation of sound in a medium. Hence sound can be visualized as a वेव। आप देख पा रहे हो, आप यहाँ पर बहुत साफ शब्दों में देख पा रहे हो कि भाई जो एक पार्टिकल है, मान लो इस पार्टिकल को हम पॉइंट आउट करते हैं, ये पार्टिकल केवल ऊपर नीचे हो रहा है, देख रहे हो, ये पार्टिकल केवल ऊपर नीचे हो रहा है, ये आगे नहीं बढ़ेगा। इसका मतलब ये है कि भाई ये पार्टिकल के बगल में जो वाला पार्टिकल होगा फिर ये डिस्टर्ब होगा, इसके बगल में जो पार्टिकल होगा ये डिस्टर्ब होगा, इसके बगल में जो पार्टिकल होगा वो डिस्टर्ब होगा, लेकिन कोई भी पार्टिकल यहाँ से चलकर यहाँ नहीं आएगा। अपनी जगह छोड़कर कोई भी पार्टिकल कहीं पर ट्रैवल नहीं करता, बल्कि मीडियम में जो होते हैं ना वो वेव ट्रैवल करते हैं। यानी एक, अ, क्लियर, अ, शब्दों में मैं तुम्हें बता दूँ कि ये पार्टिकल मान लो यहाँ पर है, तो ये पार्टिकल यहाँ से आगे मूव नहीं करेगा, बल्कि इसके बगल में जो पार्टिकल है इनको ये डिस्टर्ब करेगा, जिससे ये सब हिलना डुलना स्टार्ट हो जाएँगे। तो सारे पार्टिकल एक एक करके हिलने लगेंगे, सारे पार्टिकल एक एक करके हिलने लगेंगे, जिससे डिस्टर्बेंस कानों तक पहुँच जाती है और इस तरीके से हमें आवाज सुनाई देती है। हेंस जो sound होता है इसको हम एक वेव मान के चलते हैं। हम हमेशा sound को अकेले नहीं कहते, बल्कि हम sound वेव कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि sound में क्या होता है, पार्टिकल यहाँ से चलकर यहाँ नहीं पहुँचेंगे, बल्कि ये दूसरे पार्टिकल को डिस्टर्ब करेंगे, दूसरा पार्टिकल तीसरे को, तीसरा पार्टिकल चौथे को, चौथा पार्टिकल पांचवें को, एक एक करके बगल वाले पार्टिकल को डिस्टर्ब करते जाएँगे और इस तरीके से क्या होगा, आवाज पहुँच जाएगी। आप कुछ ऐसा समझो, मान लो एक इंसान यहाँ पर है, एक इंसान यहाँ पर है, एक इंसान यहाँ पर है, कोई सामान है, आ, ये है, ये सामान कोई इसको देता है, ये सामान लेने के बाद इसको उठा के दे देता है, ये सामान लेने के बाद इसको उठा के दे देता है, फिर ये सामान उठाकर यहाँ पर रख देता है। तो यहाँ पर कोई भी इंसान अपनी जगह नहीं बदला, बल्कि वो दूसरों को पास आउट कर दे रहा है ना। बिल्कुल ऐसे ही sound होता है, वो खुद पार्टिकल sound मूव नहीं करता, बल्कि वो दूसरे पार्टिकल्स को डिस्टर्ब करता है, जिससे आवाज ऑटोमेटिक यहाँ तक कानों तक पहुँच जाती है। Sound waves are characterized by the motion of particles in the medium and are called mechanical waves. Sound waves को हम क्या कहते हैं? sound वेव्स को हम मैकेनिकल वेव्स का नाम देते हैं। और क्यों sound waves are called mechanical waves? Why? Because, because the particles of the medium do not move, but the disturbance moves from the point of generation to the listener. तो क्या कारण है कि भाई sound वेव को हम मैकेनिकल वेव कहते हैं? कारण ये है कि भाई मीडियम में जो sound के पार्टिकल होते हैं वो खुद मूव नहीं करते, बल्कि उनका जो डिस्टर्बेंस होता है वो मूव करता है। इसी वजह से हम इसको मैकेनिकल वेव्स कहते हैं। ठीक है, आपने अगर, अ, कभी एडिटिंग की हो आवाजों की, तो जो आवाज की एडिटिंग होती है ना, जो sound होता है वो कुछ ऐसा ही दिखाई देता है, बिल्कुल ऐसा। इसलिए sound को हम क्या कहते हैं?
वेव का नाम देते हैं।
अब देखो आगे बढ़ते हैं ताकि हमारा ये जो कॉन्सेप्ट है वो पूरा क्लियर हो सके कि air is the most common medium through which sound travels. आमतौर पर हम हवे में ही बोलते हैं। अभी जहां मैं बोल रहा हूं, मैं रूम में बोल रहा हूं, रूम में चारों तरफ हवा है और यही एयर हमारी आवाज को तुम तक पहुंचा रहा है, लिसनर के कानों तक पहुंचा रहा है। देखो मैं बोल रहा हूं, एयर के पार्टिकल्स मेरे बोलने की वजह से वाइब्रेट कर रहे हैं, वाइब्रेट करके माइक तक मेरी आवाज पहुंचाई जा रही है और यही माइक मेरी आवाज को रिकॉर्ड कर रहा है। और रिकॉर्ड होने के बाद तुम अपने रूम में, अपने फोन पर, अपने लैपटॉप पर बैठकर मेरी आवाज सुन पा रहे हो। क्यों? क्योंकि ये एयर ही है जो तुम्हारे अगल-बगल रूम में है और जो मेरी आवाज तुम तक पहुंचा रहा है। तो भाई एयर बहुत ही कॉमन मीडियम होता है जो हमारी आवाज को लिसनर के कानों तक पहुंचाता है। और ये आवाज कैसे पहुंचती है? जब कोई भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट, वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट का मतलब जिससे आवाज निकल रही हो, जब कोई भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट आगे की तरफ मूव करता है, हमें पता है कि भाई कोई भी चीज वाइब्रेट करता है तो वो पहले आगे जाता है फिर पीछे जाता है, आगे जाता है पीछे जाता है, आगे जाता है पीछे जाता है। आप देख पा रहे होगे इस ट्यूनिंग फॉर्क को देखो, ये आगे पीछे आगे पीछे कर रहा है ना। तो बिल्कुल ऐसे ही जब कोई भी वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट होता है तो वो एक बार आगे मूव करता है, और जब वो आगे मूव करता है ना तो वो क्या करता है, pushes and compresses the air in front of it, creating a region of high pressure. भाई जब ये जो वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट है, जब ये आगे की तरफ मूव करेगा ना, तो ये कुछ ऐसा रीजन बनाएगा, कुछ ऐसा रीजन क्रिएट करेगा जहां पर बहुत सारे एयर के पार्टिकल्स एकदम क्लोज क्लोज होंगे, एक दूसरे के पास होंगे। और आपको पता है जब छोटी सी जगह पर बहुत ज्यादा भीड़ हो जाए तो आपको पता है इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम हाई प्रेशर की जगह कहते हैं। यहां पर दबाव बहुत ज्यादा होता है, यहां पर हाई प्रेशर है मेरे दोस्त। क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स एक दूसरे के बहुत ज्यादा पास पास में हैं और इस जगह को हम कंप्रेशन का नाम देते हैं। समझ में आया? इसको हम सी से भी डिनोट करते हैं। अच्छा आगे बढ़ते हैं। This compression starts to move away from the vibrating object. अच्छा, जैसे जैसे ये वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे मूव करता है ना, आप देख पा रहे हो ये जो कंप्रेशन वाला इलाका है ये धीरे धीरे आगे धीरे धीरे आगे मूव करता जा रहा है, धीरे धीरे आगे मूव करता जा रहा है। और यहीं पर एक और रीजन क्रिएट होता है, जिस रीजन को हम क्या कहते हैं, लो प्रेशर का रीजन कहते हैं। ये देख रहे हो आप, ये वाला जो इलाका है, जैसे ये वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट आगे की तरफ मूव करता है तो वो कंप्रेशन वाला रीजन क्रिएट करता है, जब पीछे की तरफ मूव करता है तो वो रेयरफैक्शन वाला रीजन क्रिएट करता है। और रेयरफैक्शन में क्या होता है मेरे दोस्त, यहां पर प्रेशर बहुत कम होता है क्योंकि पार्टिकल्स दूर दूर हैं। जब पार्टिकल्स दूर दूर होंगे तो कोई दबाव नहीं होगा, यहां प्रेशर कम होगा, और इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, रेयरफैक्शन का नाम देते हैं और इसको डिनोट करने के लिए आर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। As the object moves back and forth rapidly, a series of compression and rarefaction is created in the air. और आप देख पा रहे हो जैसे जैसे ये वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट आगे पीछे आगे पीछे कर रहा है ना, तो बहुत सारे कंप्रेशन और रेयरफैक्शन एक सीरीज में क्रिएट हो जा रहे हैं। आप देख रहे हो compression rarefaction, compression rarefaction, बहुत सारे कंप्रेशन रेयरफैक्शन मिल गए और इस तरीके से, इस तरीके से एक पूरी सीरीज बन जाती है और जिस वजह से हमारी आवाज यहां से निकलकर यहां तक पहुंच जाती है। These make the sound wave that propagates through the medium. और यही कारण होता है ये जो सीरीज बनी है ना रेयरफैक्शन और कंप्रेशन की, इसी के बनने की वजह से हमारी आवाज वाइब्रेटिंग ऑब्जेक्ट से निकलकर लिसनर के कानों तक पहुंच जाती है। कंप्रेशन हाई प्रेशर के रीजन को कहते हैं और रेयरफैक्शन लो प्रेशर के रीजन को कहते हैं। ये मैंने आपको बता दिया। रेयरफैक्शन जहां पर पार्टिकल दूर दूर हो, कंप्रेशन जहां पर पार्टिकल नजदीक नजदीक हो। कंप्रेशन का मतलब ही होता है दबाना, रेयरफैक्शन का मतलब होता है दूर दूर होना, ठीक है। तो कंप्रेशन मतलब जहां बहुत सारे एयर के पार्टिकल्स एक छोटी सी जगह में इकट्ठा हो जाए। रेयरफैक्शन का मतलब जहां बहुत सारे एयर के पार्टिकल दूर दूर हो, ठीक है। Pressure is related to the number of particles of a medium in a given volume. अब प्रेशर क्या होता है ये भी आपको मैं बता दूं कि भाई मान लो ये छोटी सी वॉल्यूम है, ये छोटी सी जगह है और इस जगह में कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स हैं इस पर डिपेंड करता है हमारा प्रेशर। अगर नंबर ऑफ पार्टिकल ज्यादा है मतलब प्रेशर क्या है, हाई है। यहां पर देखो नंबर ऑफ पार्टिकल बहुत कम है इसलिए प्रेशर क्या है, लो है, ठीक है। तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर डिपेंड करता है हमारा pressure. More density of the particles in the medium gives more pressure and vice versa. तो अरे मेरे दोस्त मान लो ये ट्रेन का डिब्बा है और इस ट्रेन के डिब्बे में बहुत ज्यादा भीड़ है, तो जब बहुत ज्यादा भीड़ होगी तो प्रेशर क्रिएट होगा ना, एक दूसरे को लोग दबाएंगे। मान लो ये वाला ट्रेन का डिब्बा है, इसमें एक इंसान यहाँ एक इंसान यहाँ, कौन किसको दबाएगा, कोई किसी को नहीं दबा पाएगा। तो ये लो प्रेशर का रीजन हुआ और ये हाई प्रेशर का रीजन हुआ ना मेरे दोस्त। Thus propagation of sound can be visualized as propagation of density variation और pressure variation in the medium. और इसी वजह से हम sound वेव को प्रेशर का वेरिएशन भी कह सकते हैं या डेंसिटी का वेरिएशन कह सकते हैं। कैसे? यहां देखो प्रेशर कम है, यहां प्रेशर ज्यादा है, तो प्रेशर का वेरिएशन हुआ। यहां पर पार्टिकल ज्यादा है, यहां पर पार्टिकल्स कम है, तो डेंसिटी का वेरिएशन हुआ ना। तो sound को हम डेंसिटी वेरिएशन या प्रेशर वेरिएशन भी कह सकते हैं। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अब हम आते हैं अपने इस चैप्टर के अगले टॉपिक, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस टॉपिक में हम ये सीखेंगे कि भाई आवाज को ट्रैवल करने के लिए एक मीडियम की जरूरत पड़ती है, यानी बिना मीडियम के हमें आवाज सुनाई नहीं दे सकती है। मान लो, मान लो यहां पर कोई बोल रहा है और यहां पर कोई सुनने वाला है, तो भाई इस आवाज को कैरी करने के लिए कोई तो मीडियम होना चाहिए, कोई तो माध्यम होना चाहिए ना। मान लो यहां पर कोई मीडियम ही नहीं है, तो क्या ये आवाज यहां तक पहुंच जाएगी?
बिल्कुल भी नहीं पहुंचेगी मेरे दोस्त। देखो sound जो होता है वो एक तरीके का मैकेनिकल वेव होता है, मैंने आपको पहले भी बताया है। और मैकेनिकल वेव को ट्रैवल करने के लिए किसी ना किसी मीडियम की जरूरत पड़ती है, वो चाहे एयर का मीडियम हो, चाहे वाटर का हो, चाहे वो लोहे का हो, स्टील का हो, डजेंट मैटर, लेकिन सॉलिड लिक्विड गैस में से कोई ना कोई मीडियम जरूर होना चाहिए जो sound को बोलने वाले से लेकर सुनने वाले तक पहुंचा दे, ठीक है। और ये जो आवाज होती है ना, it can not travel through vacuum. Vacuum का मतलब क्या होता है? वैक्यूम जहां पर कुछ भी ना हो, जहां पर ना हवा हो, ना पानी हो, ना लोहा हो, ना स्टील हो, कोई भी चीज ना हो sound को ट्रेवल करने के लिए, उसको हम वैक्यूम कहते हैं। तो भाई वैक्यूम में आवाज ट्रेवल नहीं कर सकती है, और इसी चीज को हम दिखाएंगे आपको इस धमाकेदार एक्टिविटी से। इस एक्टिविटी में आप देखोगे कि भाई जहां पर मीडियम नहीं होता वहां पर आवाज ट्रेवल नहीं होता है, वहां पर हमें आवाज सुनाई नहीं देगा। इसके लिए हमने लिया है इलेक्ट्रिक बेल। ये क्या है? ये एक तरीके का इलेक्ट्रिक बेल है जो हमारे घरों में लगाया जाता है ना, टिंग टिंग टिंग, कोई दरवाजा खोलने के लिए, ये इलेक्ट्रिक बेल है, ठीक है। और इस इलेक्ट्रिक बेल के एक वायर को हमने इलेक्ट्रिक कनेक्शन से कनेक्ट किया है और दूसरे वायर को हमने इलेक्ट्रिक स्विच से कनेक्ट किया है। जैसे ही हम इसका स्विच दबाएंगे तो होगा क्या, इस इलेक्ट्रिक बेल से आवाज निकलेगी जो हमें सुनाई देगी। क्यों? क्योंकि ये इलेक्ट्रिक बेल खुले में रखा गया है और एयर के पार्टिकल्स अगल-बगल हैं जो इसकी आवाज को ट्रैवल कराकर हमारे कानों तक पहुंचा सकते हैं। बट यहीं पर ये जो दूसरा केस है, इस केस में क्या है, इस केस में हमने इलेक्ट्रिक बेल को ना एक वैक्यूम जार में रखा है, यानी एक डब्बे में रखा है और इस डब्बे में बिल्कुल हवा नहीं है। इसकी हवा हमने वैक्यूम पंप से बाहर निकाल ली है। अब इस जार में कुछ भी नहीं है और अब जब हम इसके इलेक्ट्रिक स्विच को दबाएंगे ना तो इससे आवाज तो जाएगी, लेकिन इस आवाज हमारे कानों तक नहीं पहुंचेगी, हमारे ईयर तक नहीं पहुंचेगी। क्यों? क्योंकि इस जार के अंदर कोई भी मीडियम नहीं है जो इस आवाज को बाहर तक हमारे कानों तक पहुंचा सके, ठीक है। तो इस एक्टिविटी से हमने देखा कि भाई आवाज को ट्रैवल करने के लिए किसी ना किसी मीडियम की जरूरत पड़ती ही है। अगर मीडियम नहीं है तो आवाज हमें सुनाई नहीं देगी।
अब साथ साथ में हम sound वेव्स की एक और प्रॉपर्टी पढ़ते चलते हैं कि जो sound वेव्स होते हैं वो एक तरीके के लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि जो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होते हैं, हम उन वेव्स को लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं जिनके जो इंडिविजुअल पार्टिकल होते हैं वो किस डायरेक्शन में मूव करें, in the direction parallel to the propagation of wave. यानी मेरे कहने का मतलब ये है कि आप अगर ध्यान से देख पा रहे होगे तो हमने हाथ का फोर्स आगे की तरफ लगाया है, यानी हमारा जो वेव है वो आगे की तरफ मूव कर रहा है। और इनके अगर पार्टिकल्स को देखो तो इनका एक एक पार्टिकल भी आगे की तरफ मूव कर रहा है। बस ऐसे ही वेव्स को हम
लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं, ठीक है। इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। एक और तरीके का वेव होता है जिसको हम ट्रांसवर्स वेव कहते हैं, ठीक है। इस वीडियो में हम इन दोनों को डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन इसके पहले आपको मैं ये बता दूं कि ये जो एक्टिविटी हम कर रहे हैं, ये एक्टिविटी हम एक बच्चों की खेलने वाली चीज स्लिंकी से कर रहे हैं। अगर आपको पता ना हो स्लिंकी क्या है तो आप फिगर में भी देख सकते हो। ये मेले में आपको दस रुपए की मिल जाएगी, स्प्रिंग जैसी होती है, खेलने के लिए होती है, ठीक है। तो इस स्लिंकी से हम कंपेयर करेंगे कि भाई बिल्कुल जैसे ये स्लिंकी मूव कर रहा है, बिल्कुल ऐसे ही sound वेव्स भी मूव करते हैं, ठीक है। अगर आप इस वेव को ध्यान से देख पा रहे होगे तो आपको एक चीज दिख रही होगी। क्या दिख रही होगी? फिर से देखो, ठीक है, फिर से ध्यान से देखने की कोशिश करो। हमने फोर्स आगे की तरफ लगाया और यहां पर दो रीजन्स क्रिएट हो गए हैं। एक ये इलाका है और ये एक अलग इलाका है। आप देख पा रहे हो इसमें और इसमें फर्क क्या है भाई। इसमें क्या है, जो पार्टिकल्स हैं वो पास-पास में है, और इसमें क्या है, जो पार्टिकल्स हैं वो क्या है, फार अवे हैं, यानी दूर-दूर है। तो मेरे दोस्त, ऐसा रीजन, ऐसा इलाका जहां पर जो कॉइल के पार्टिकल्स हैं वो पास-पास में हो, ऐसे इलाके को हम कंप्रेशन का नाम देते हैं। यानी जो ये वाला रीजन हुआ, ये हमारा कंप्रेशन वाला रीजन हुआ, इसमें पार्टिकल्स क्लोजर है। एक और रीजन क्रिएट हुआ, एक और इलाका क्रिएट हुआ जिसमें जो पार्टिकल्स हैं कॉइल्स के वो दूर दूर है, और ऐसे रीजन को हम रेयरफैक्शन कहते हैं। यानी जो ये वाला इलाका हुआ ये हमारा रेयरफैक्शन कहलाएगा। आप समझ गए होंगे कि भाई कंप्रेशन और रेयरफैक्शन किसे कहते हैं, ठीक है। और हम इतना तो जानते हैं कि जो sound वेव्स होते हैं वो मीडियम में बिल्कुल ऐसे ही कंप्रेशन और रेयरफैक्शन की पूरी सीरीज बनाकर चलते हैं, तब आवाज जहां से निकलती है वो हमारे कानों तक पहुंचती है जिसे सुनना होता है, ठीक है। मीडियम में यही तो होता है ना, बहुत सारे कंप्रेशन, बहुत सारे रेयरफैक्शन साथ में सीरीज बना लेते हैं, ठीक है। अच्छा, ये सारी चीजें हमने पढ़ ली है। अब हम कंपेयर करेंगे कि भाई कैसे स्लिंकी मूव कर रहा है और sound वेव भी बिल्कुल ऐसे ही मूव करता है। तो सीधा चलते हैं हम कंपेरिजन में, ठीक है। अच्छा, जो sound वेव्स होते हैं वो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स होते हैं, ये मैंने आपको पिछले स्लाइड में बता दिया। क्यों? क्योंकि इन वेव्स में जो इंडिविजुअल पार्टिकल्स होते हैं मीडियम के अंदर वो पैरेलल डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, जिस डायरेक्शन में वेव मूव कर रहा है, जिस डायरेक्शन में डिस्टर्बेंस मूव हो रहा है। मैंने बताया ना आपको कि भाई हम, हमने फोर्स आगे की तरफ लगाया, इसके पार्टिकल्स भी आगे की तरफ ही मूव कर रहे हैं, दोनों पैरेलल हैं, ठीक है। तो ऐसे वेव्स को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं। इतना तो क्लियर है। The particles do not move from one place to another but they simply oscillate back and forth about their position of rest. आप देख पा रहे हो, आप अगर इस स्लिंकी को ध्यान से देखो तो इस स्लिंकी में क्या हो रहा है, एक पार्टिकल आगे गया फिर पीछे आया, आगे गया फिर पीछे आया, कोई ये वाला चलकर यहां तक नहीं पहुंचा, ये पार्टिकल चलकर यहां तक नहीं पहुंचा, बल्कि ये दूसरे पार्टिकल को डिस्टर्ब कर रहा है, ठीक है। ये दूसरा वाला तीसरे पार्टिकल को, तीसरा वाला चौथे पार्टिकल को डिस्टर्ब कर रहा है, और डिस्टर्ब करके ये वापस अपनी पोजीशन पर आ जा रहे हैं। आप देख रहे हो, डिस्टर्ब करने के बाद वापस अपनी पोजीशन पर, डिस्टर्ब करने के बाद वापस अपनी पोजीशन पर। बस ऐसे वेव्स को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं। और बिल्कुल ऐसे ही this is exactly how a sound waves propagate, बिल्कुल ऐसे ही sound भी हमारा, अ, मूव करता है, इसलिए हम ऐसे वेव्स को लॉन्गिट्यूडनल वेव्स कहते हैं। ठीक है, मान लो यहां से आवाज निकली है तो ये आवाज पहले इसको वाइब्रेट करेगी, फिर इसको, फिर इसको, यानी खुद मूव ना कर कर दूसरों से काम करा देना लॉन्गिट्यूडनल वेव कहलाता है। ठीक है, और इस वजह से ही sound वेव को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव कहते हैं। मैंने दो तरीके के वेव्स बताए, एक लॉन्गिट्यूडनल वेव्स और दूसरा हमारा ट्रांसवर्स वेव्स। और ट्रांसवर्स वेव्स का जो एग्जाम्पल है वो है लाइट। लॉन्गिट्यूडनल वेव का एग्जाम्पल sound था, इसका लाइट है। अ, फर्क क्या है दोनों में? लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या होता है, ट्रांसवर्स वेव क्या होता है, दोनों में फर्क क्या है? लेकिन इसके पहले मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूं, लॉन्गिट्यूडनल वेव का मतलब होता है पैरेलल, ठीक है, जो डिस्टर्बेंस के डायरेक्शन में मूव करे ऐसे वेव को हम लॉन्गिट्यूडनल वेव कहते हैं। बट ये जो दूसरा तरीके का वेव है हमारा ट्रांसवर्स वेव, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि भाई transverse wave is the one in which the individual particle of the medium move about their mean position in a direction perpendicular to the direction of wave propagation. समझ में एक भी नहीं आया होगा, मैं फिर से बताता हूं। देखो, हमने लॉन्गिट्यूडनल में क्या देखा था कि जो इंडिविजुअल पार्टिकल्स हैं वो आगे की तरफ मूव कर रहे थे, वेव भी हमारा आगे की तरफ मूव कर रहा है। बट ट्रांसवर्स वेव में थोड़ा उल्टा है। इस वेव में आप देख पा रहे हो कि जो पार्टिकल्स हैं वो किस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ऊपर नीचे। देख रहे हो आप, ऊपर नीचे, ऊपर नीचे मूव कर रहे हैं। फिर से देखो आप ध्यान से कि जो पार्टिकल्स हैं वो पहले ऊपर गए, नीचे गए, ऊपर गए, नीचे गए, ऊपर गए, नीचे गए, यानी यहां पर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में पार्टिकल्स मूव कर रहे हैं और वेव जा रहा है सीधा। तो भाई ऐसे वेव्स जिस वेव में क्या हो कि जो इंडिविजुअल पार्टिकल हो मीडियम के वो अपना मीन पोजीशन छोड़कर, अपना रेस्ट का पोजीशन छोड़कर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव करने लगे, ऐसे वेव्स को हम ट्रांसवर्स वेव्स कहते हैं। और इसका एग्जांपल हमारा लाइट है। लाइट हमारा ट्रांसवर्स वेव है, लेकिन लाइट को ट्रैवल करने के लिए ना प्रेशर की जरूरत है, ना डेंसिटी की जरूरत है और ना ही किसी मीडियम की जरूरत है। लाइट कहीं भी ट्रैवल कर सकता है, स्पेस में भी, ठीक है। और जो लाइट होता है हमारा, इसलिए मैकेनिकल वेव भी नहीं होता, ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिकल वेव होता है। इसके बारे में आप आगे थोड़ा डिटेल में पढ़ोगे, you will come to know more about transverse wave in higher classes. लेकिन इस क्लास में आपको बस इतना जानना है कि ट्रांसवर्स वेव क्या है, जिसके पार्टिकल परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मूव करें, और इसका एग्जाम्पल है हमारा लाइट। आई होप आपको ये बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले टॉपिक की तरफ।
Now moving to the next and last topic of this particular video, और इस टॉपिक में हम characteristics of a sound wave सीख रहे होंगे। यानी मैं अगर आपको दो आवाज दे दूं, दो sound वेव्स दे दूं और कहूं कि भाई इन दोनों में क्या अंतर है, आप कैसे बताओगे? आप उन दोनों को सुनोगे फिर बताओगे कि भैया दोनों सुनने में अलग हैं। बट इन साइंटिफिक टर्म्स हर sound वेव का अपना एक पहचान होता है, अपनी एक कैरेक्टरिस्टिक होती है, जिससे हम उसे डिस्क्राइब करते हैं। यानी किसी भी sound वेव के पास तीन चीजें होती हैं, एक उसका फ्रीक्वेंसी होता है, एक उसका एम्पलीट्यूड होता है और एक उसका स्पीड होता है। हर sound वेव के पास अपना अलग फ्रीक्वेंसी, अपना अलग एम्पलीट्यूड, अपना अलग स्पीड होता है। तो ये तीनों चीजें हैं क्या जिसके बेस पर हम sound वेव को डिस्क्राइब करते हैं, ये मैं आपको आगे पढ़ाता हूं। बट उसके पहले a sound wave in graphic form is shown in figure 12.8.c। आप देख रहे हो ये जो सी वाला फिगर है, इस फिगर में हमें क्या दिखाया जा रहा है, represents how density and pressure change when the sound waves move in the medium. आप देख पा रहे हो कि जैसे जैसे ये जो sound का वेव है ये इस मीडियम में ट्रेवल कर रहा है ना, तो कभी डेंसिटी लो, कभी डेंसिटी हाई हो रही है, कभी डेंसिटी लो, कभी डेंसिटी हाई हो रही है। आप देख पा रहे हो ना, इसमें sound वेव का ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है, यानी sound वेव बिल्कुल ऐसे ही चलता है, ऐसे ही मीडियम में प्रोपोगेट करता है। आप देख रहे हो जब ये sound वेव नीचे जाएगा यानी डेंसिटी या जो प्रेशर है ये नीचे जाएगा, लो हो जाएगा। जैसे ही sound वेव ऊपर जाएगा डेंसिटी प्रेशर हाई हो जाएगा, लो जाएगा डेंसिटी प्रेशर लो हो जाएगा, ऊपर जाएगा डेंसिटी प्रेशर हाई हो जाएगा। तो ये हमें दिखा रहा है कि भाई कैसे मीडियम में डेंसिटी और प्रेशर ऊपर नीचे होते हैं, ठीक है। The density as well as the pressure of the medium at a given time varies with distance above and below the average value of density and pressure. वही सेम बात कहा गया है कि भाई जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा ना, तो ये जो डेंसिटी और प्रेशर है ना, ये अलग अलग डिस्टेंस पर अलग अलग होंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं कि मान लो, अ, हमारा मीडियम में जो sound है ना वो सिर्फ यहीं तक ट्रेवल कर रहा है, तो यहां पर जो डेंसिटी और प्रेशर है वो क्या है, अलग है। यहां पे जो डेंसिटी और प्रेशर है वो अलग है, यहां पे डेंसिटी प्रेशर अलग है, यहां पर डेंसिटी प्रेशर अलग है। यानी कहने का मतलब ये है कि भाई डिस्टेंस के साथ डेंसिटी और प्रेशर वेरी करेंगे, अलग-अलग होंगे, यही तो कह रहा है ना। अच्छा, जो हमारा ये पहला और दूसरा वाला फिगर है, फिगर ए एंड बी, ये क्या दिखा रहा है हमें, represent the density and pressure variations respectively as a sound wave propagates in the medium. आप देख पा रहे हो कि जैसे जैसे आवाज आगे बढ़ रही है, कहीं पर डेंसिटी ज्यादा है तो कहीं पर डेंसिटी कम है, कहीं पर प्रेशर ज्यादा है तो कहीं पर प्रेशर कम है। आप देख पा रहे हो जो ये क्लोज पार्टिकल्स हैं यहां प्रेशर हाई है, ये जो रेयर पार्टिकल्स हैं यहां पर प्रेशर कम है। ऐसे ही यहां पर डेंसिटी कम है, यहां पर डेंसिटी ज्यादा है, ठीक है। तो बिल्कुल ऐसे ही हमारा sound जो है ना वो कंप्रेशन, रेयरफैक्शन, कंप्रेशन और रेयरफैक्शन की सीरीज में मूव करता है, यानी कहीं डेंसिटी कम कहीं डेंसिटी ज्यादा। इन तीनों पिक्चर में देखो एक ही चीज दिखाई गई है, कहीं डेंसिटी ज्यादा कहीं डेंसिटी कम, कहीं प्रेशर ज्यादा कहीं प्रेशर कम, कहीं प्रेशर ज्यादा कहीं डेंसिटी ज्यादा, कहीं प्रेशर कम कहीं डेंसिटी कम, ठीक है। तो आप देख पा रहे हो और अच्छे से समझ पा रहे होगे। Compressions are the regions where particles are crowded together and represented by the upper portion of the curve in figure
सी। देख रहे हो आप, ये वाला जो इलाका है, ये कंप्रेशन किसे कहते हैं हम? कंप्रेशन आर द रीजन, ये वो इलाका होता है जहां पर पार्टिकल बहुत ज्यादा होते हैं, और ये ग्राफ के अपर पोर्शन में, ये अपर पोर्शन देख पा रहे हो आप, ये अपर पोर्शन, ये जितने भी अपर पोर्शन है ना, ये कंप्रेशन वाला इलाका है। क्यों? क्योंकि यहां पर जो पार्टिकल्स होते हैं ना, वो एक दूसरे के बहुत क्लोजर होते हैं, बहुत पास पास में होते हैं, ठीक है। अच्छा, और ये जो टॉप वाला इलाका है, यहाँ पर मैक्सिमम कंप्रेशन होता है, यहाँ पर नंबर ऑफ पार्टिकल सबसे ज्यादा होते हैं, इसको हम क्रेस्ट का नाम देते हैं, ठीक है। अच्छा, आगे देखते हैं, जो रेयर फैक्शन होता है वो रीजन ऑफ लो प्रेशर होता है, यानी आप ये जो नीचे वाला ग्राफ देख रहे हो, ये जो नीचे वाला वैली दिख रही है आपको ना, ये नीचे वाला, यहां पर प्रेशर और डेंसिटी दोनों कम है, दोनों कम है, और इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं किस चीज से? Valley that is the lower portion of the curve in figure 12.8.c। आप ये सी वाला कर्व देख पा रहे हो ना, इसमें जितना भी लोअर पोर्शन है, ये सभी लोअर पोर्शन हमारा रेयर फैक्शन वाला है, यानी यहां पर प्रेशर और डेंसिटी दोनों बहुत ज्यादा कम है। इस पीक को हम क्रेस्ट का नाम देते हैं। ये जो जहां पर मैक्सिमम नंबर ऑफ डेंसिटी और प्रेशर होता है उसको हम क्रेस्ट कहते हैं, और जहां पर लोएस्ट नंबर ऑफ डेंसिटी और प्रेशर होता है उसको हम क्या नाम देते हैं? पीक एंड ट्रो। ट्रो आप देख रहे हो, ये जो जहां पर डेंसिटी और प्रेशर सबसे कम है उसको हम ट्रो कहते हैं, जहां डेंसिटी प्रेशर सबसे हाई है उसको हम क्रेस्ट कहते हैं। ये आपको याद होना चाहिए। एक और चीज यहां पर दी गई है कि भाई वेव लेंथ क्या होता है, तो वेव लेंथ की डिफिनीशन जो है वो क्या है, वो यहां से लेकर यहां तक है कि भाई the distance between two consecutive compression, two consecutive compression के बीच में जितनी दूरी है, टू कंसेक्यूटिव कंप्रेशन यानी पहला कंप्रेशन दूसरा कंप्रेशन, ये दोनों कंसेक्यूटिव कंप्रेशन है, इन दोनों के बीच में जितना डिस्टेंस है बस उसी को हम वेव लेंथ का नाम देते हैं। और केवल कंप्रेशन ही नहीं बल्कि जो दो रेयर फैक्शन है इनके बीच में भी जितना डिस्टेंस होता है इसको भी हम क्या कहते हैं, इसको भी हम वेवलेंथ कहते हैं। और वेवलेंथ को हम एक सिंबल यानी लैम्बडा से रिप्रेजेंट करते हैं। लैम्बडा वेवलेंथ का सिंबल होता है। हम हर जगह वेवलेंथ तो नहीं लिखते हैं लेकिन लैम्बडा हर जगह लिखते हैं, ठीक है। लैम्बडा एक ग्रीक लेटर है और इसका एसआई जो यूनिट होता है वो मीटर होता है। तो आई होप आप समझ गए होंगे कि भाई वेवलेंथ क्या है, क्रेस्ट क्या है, ट्रो क्या है, कब प्रेशर हाई होता है, कब प्रेशर लो होता है, ये सारी चीजें आप समझ गए होंगे। अब आगे बढ़ने से पहले हम एक बहुत ही महान वैज्ञानिक के बारे में जान लेते हैं। पहले इसी बीच में एक बहुत ही महान वैज्ञानिक का जन्म होता है जिसका नाम है एच आर
हर्ट्ज यानी हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज। आप सही सुन रहे हो, ये वही हर्ट्ज है जो फ्रीक्वेंसी की एसआई यूनिट भी कही जाती है। इन्हीं के नाम पर फ्रीक्वेंसी की एसआई यूनिट हर्ट्ज का नाम रखा गया है। इनका जन्म 22 फरवरी अठारह सौ सत्तावन में जर्मनी में हुआ था। जर्मनी में एक छोटी सी जगह है हैमबर्ग, यहीं पर इनका जन्म हुआ और इनकी जो पढ़ाई लिखाई थी वो यूनिवर्सिटी ऑफ बर्लिन से पूरी हुई। बर्लिन एक जगह है जर्मनी में ही है। और इनके जो कुछ फेमस कार्य हैं वो कुछ इस तरीके से है कि इन्होंने सबसे पहले जेसी मैक्सवेल एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी दी थी। इस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी को कंफर्म करने के पीछे, सही साबित करने के पीछे इनके एक्सपेरिमेंट्स का बहुत बड़ा योगदान है। इन्होंने ये साबित किया कि जो जेसी मैक्सवेल ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी दी थी वो बिल्कुल सही है। इसके अलावा इन्होंने फ्रीक्वेंसी का डिस्कवरी करके रेडियो, टेलीफोन, टेलीग्राफ और इवन टेलीविजन के भी आविष्कार में बहुत मदद किया है। He also discovered the photo electric effect which was later explained by Albert Einstein. The SI unit of frequency was named as Hertz in his honor. Albert Einstein ने अपनी कई सारी थ्योरीज में फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट का भी जिक्र किया है और एक्सप्लेन किया है फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट क्या होता है। इसके बहुत पहले हेनरी रुडोल्फ हर्ट्ज ने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के बारे में बता दिया था, इसकी डिस्कवरी कर दी थी। बाद में अल्बर्ट आइंस्टीन ने इसको एक्सप्लेन किया और इसके साथ साथ फ्रीक्वेंसी की एसआई यूनिट होती है हर्ट्ज, ये हर्ट्ज का नाम भी इसी वैज्ञानिक के नाम पर रखा गया है। तो I think कि आपने हेनरिक रुडोल्फ हर्ट्ज के बारे में बहुत अच्छे से समझ लिया होगा और इस वीडियो में जितनी भी चीजें हमने बताई, चाहे वो sound के मीडियम के बारे में हो या उसके, अ, प्रोपोगेशन के बारे में हो, वो सारी चीजें आपको समझ में आई होंगी। ठीक है, तो I hope आपने वीडियो को एंजॉय किया होगा। वीडियो कैसा लगा हमें फीडबैक जरूर दे कमेंट सेक्शन में। हम चलते हैं और आते हैं जल्द ही आपके लिए एक दूसरी वीडियो लेके। तब तक बने रहिए चैनल पर। बाय बाय, टेक केयर, दबा के शेयर करिए, पढ़ते रहिए यार। लव यू ऑल, जय हिंद।